दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि Haldighati के युद्ध में maharanapratap ही नहीं थे टाइगर, उनका एक हाथी भी था जो शत्रु सेना का विनाश कर रहा था। उसका नाम था रामप्रसाद। दोस्तों, इसने अकेले ही 13 हाथियों को मार डाला था मुगल सेना के, और मुगल सेना का तहस नहस कर दिया था। लेकिन मुगल सैनिकों ने 7 हाथियों का घेरा बनाकर और 14 व्यक्ति बैठकर उन पर और इसको बंदी बनाकर अकबर के पास ले गए और अकबर ने इसका नाम peer Prasad रख दिया। और स्वाभिमानी हाथी ने 18 दिनों तक मुगलों का कुछ भी दाना पानी नहीं खाया, तो इसलिए ये शहीद हो गया। तब अकबर ने कहा, जिसके हाथी को मैं अपने सामने नहीं झुका सका तो उस maharanapratap को तो क्या झुका पाऊंगा। तो दोस्तों, इससे हमको सीख मिलती है कि हमें अपनी स्वाभिमान और देशभक्ति के लिए प्राणों को न्योछावर कर देना चाहिए। और लेकिन कुछ लोग पैसे के लिए शत्रु सेना में मिल जाते हैं, लेकिन यहाँ पर इंसान भी क्या एक जानवर होकर इसने अपनी वफादारी का फर्ज निभाया है। तो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो समझ आएगी, समझ आई तो लाइक मत करिए। और एक बात और,
एक हाथी 100 इंसानों से श्रेष्ठ है, अर्थात एक वफादार जानवर 100 लोगों से श्रेष्ठ है जो चापलूसी करते हैं। Yeah.